क्या आप जानते हैं कि हाथरस में हुए सत्संग के दौरान मची भगड़ में एक सैक्रा से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है यह घटना पूरे देश को जगजोर देने वाली है इस हादसे में आम जनता से लेकर तीर्थ के साधुसंतों तक सभी आक्रोशित हैं खासकर चित्रकूट के जगदगुरु पद्मविभूशन से सम्मानित स्वामी रामभदराचार्य ने इस घटना पर तीखी प्रतिक्रिया दी है मंगलवार को हाथरस में सत्संग के दौरान मची भगड़ में एक सैक्रा से ज्यादा लोगों की मौत हो गई यह लोग अपने घर से कई किलोमीटर की यात्रा करके बाबा हरिनारायन के सत्संग में भाग लेने आये थे अचानक खुरी भगड़ में एक दूसरे को धक्का मुक्की के कारण इतनी बड़ी संख्या में लोगों की जान चली गई चित्रकूट के जगतगुरु पद्मविभूशन स्वामी रामभगराचार्य ने इस घटना को अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा कि इसमें सरकार का कोई दोश नहीं है उनका कहना है कि इस कार्यक्रम के लिए सरकार को कोई सूचना नहीं दी गई थी स्वामी रामभगराचार्य ने बाबा हरी नारायन पर तीखी टिपपणी करते हुए उन्हें मनमुखी और राक्षस बताया दुर्भा के पुलगड़ना है इसमें सरकार का दोश नहीं है सरकार को सूचना नहीं दी और ये मनमुखी बाबा था राक्षस हो उस पर रे पकेश भी लगा हुआ है तो जब पापी शत्तंग करेगा तो मरेंगे ही लोग पापी की करता से नहीं मरते ही मरना है का परिद्धी कर्ष्था इस प्रकार की कारवाई हुने है मृति ही थी समस्ता के मुश्ची दन्ड का विधान होना चाहिए तो कस ऐसी कम परकषी न n ayna अब बताओ जो शाकार नारायन है तो उसके स्रसंग इतलोग हमारे कैसे है तोट पहन कर जूता पहन कर स्रसंग करता है उसी कोई प्रमबन ही नहीं भोली भायर यंता को भाका के चौपर करवा दिया प्रस्ताशन का कोई दो से प्रस्ताशन को उन्हों कोई शुक्रा दी गई कोई शुक्ता प्रस्ताशन गहीं दी इन दोगोने अब इसके ले करने चाहिए इस सरकार को सावसे प्रस्ताशन को भी हम तुछ को जानते में इस लांडे को तो आप नियम होता है कोई भी आम सक्तन क मेरी आपड़ी जोटा है और बिवस्ता होती है। तो नहीं पहनना पड़ता है। शरकार से अनमती जिन देनी पहन के सरकार कोई प्रसास को इसे सुपना पड़ा है। अगे लागों जुटा लिया जो भोली बाली जंता भी चाहिए। इस दुखत घटना ने सभी को जखजोर कर रख दिया है। हम आशा करते हैं कि सरकार और प्रशासन इस मामले में उचित कारवाई करेंगे और भविष्य में ऐसी घटनाएं दोबारा नहों। लोकल 18 के लिए अयोध्या से सर्वेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट